हलो देश्टो आज मैं बताने गाना है कि 2nd space तर जो साइट में शॉर्ट कर दिया गया है अभी वो जो shortcut बता रहा है कि अभी पूरा हटा दिया गया है, shortcut अभी हैं ही नहीं मैं आपको बता हुगा आज कैसे आप without shortcut भी इने data को 1st space से 2nd space में move कर सकते हैं देखे रहे लास्ता की वीडियो यह है दोस्तो हमारा MI Note 5 Pro यह अपन जाएगे है पहले 1st space मैं आपको बताता हूँ देखे दोस्तो यह है हमारा 1st space यह उसके सारे data अभी हम जाएगे 2nd space में 2nd space हम directly go to 2nd space में भी जा सकते हैं या फिर आप तक जो pattern है यह फिर प्रिंट है उसके प्रूव भी जा सकते हैं 2nd space में 2nd space में यहां पर पहले बताया जाता था move data अभी data की दोस्तों बिल्कुल नहीं तो हम बताते हैं कि यह कैसे जाएगे पहले आप setting में जाएए setting में जाने के बाद आप जाएगे 2nd space 2nd space में आप जाने के बाद यहां पर आपको मिलेगा move data move data पर आप क्लिक कीजिए अपना enter password डालिए जो भी आपका 1st space का था 1st space का पासवर्ड अपने डाल दिया है तो यह भी आप जो पहले shortcut में दिखाता था वो भी सारी data दिखा देगी इंपोर्ट फोटो आप इंपोर्ट का सकती इंपोर्ट फाइल का सकती इंपोर्ट फाइल का सकती आप 2nd space का export photo का सकती export file का सकती आप फोटो पहले 1st space से देगी मान दीजिए यह दू paper हमने लेगी दू photos है papers की यह लोड़ीए अब हम चेक करेंगे क्यायर दिने जाए देखे दोस्तो हमारे second space में आगे है तो अभी जो shortcut हो खाली झाल झाल झाल